जय श्री राम, जय हनुमान, राधे राधे, जय Shri Krishna. I am your host Akashdeep Batra, welcomes you in my channel Nadi Vedic astrology and Lal Kitab numerology. अब मैंने ऐड कर दी है, पहले मैं ये सारी चीज़ें नहीं दिखाता था, मुझे लगता था कि आ, आप लोगों को नाड़ी मैथमेटिकल कैलकुलेशन से ही सब कुछ पता चल जाएगा, पर आजकल ट्रेंडिंग में बहुत है numerology. It is a part of astrology, it is a small branch, otherwise nadi mathematical calculation is the main calculation. उसके बाद वैदिक है, फिर लाल किताब है, फिर Numerology है। Numerology और नाड़ी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में काफ़ी अंतर है, वो 70% तक सही है, पर 100% जो सी सही है वो नाड़ी मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। आज मैं आप लोगों को थोड़ी सी कैलकुलेशन दिखाऊंगा। करियर इनकम को जानते हैं, चाइल्ड बर्थ को जानते हैं, <coughs> मूल अंक भाग्य अंक निकाल के देखते हैं कौन से राजयोग बनते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना, कोई फायदा नहीं है उसको स्किप कर करके देखने का, यही गुजारिश है। और आपसे ये भी गुजारिश है जो कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो हमारा हौसला बढ़ता है। 69% अभी भी हैं जो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, और 30% या 31% है जिन्होंने सब्सक्राइब किया। उन लोगों को मैं बहुत दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब एक काम और कीजिए, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए। शेयर नहीं कर रहे हो आप, मैंने आपकी अपनी डेट ऑफ बर्थ से राजयोग निकालना पिछले वीडियो में बताया था, उसको आपने ज़्यादा नहीं देखा। मेरे वीडियोस को ज़्यादा नहीं देख रहे हो आप लोग, उसको शेयर नहीं कर रहे हो। बेसिकली जो है वही देख लेते हैं, अपनी तक सीमित रखते हैं। भाई शेयर करो, नॉलेज को जितना शेयर करोगे उतनी वापस आएगी, और पैसों को जितना खर्च करोगे उतना ज़्यादा वापस आएगा। कंजूसी करने वाले के पास कभी पैसा नहीं होता है। तो let us start today's video. हाँ तो गाइज हम लोग uh, एक डेट ऑफ बर्थ लेते हैं, सत्ताईस जून, मैं ये लिख देता हूँ यहाँ पे twenty seven twenty seven zero six two thousand five, twenty seven six two thousand five जान के ले रहा हूँ, नाइनटीन नाइन्टी सेवन वाली भी लूंगा जिसमें नाइन दो बारी आता है। अब इसका जो मूल अंक है, इसके बाद मैं आपको नाड़ी मैथमेटिकल कैलकुलेशन सिखाऊंगा, लाल किताब वैदिक से भी दिखाऊंगा, सारी एस्ट्रोलॉजी आज मैं आपको बताने वाला हूं, पर आप ध्यान से देखना, स्किप मत करना आप वीडियो को। टू और seven, two plus seven is equal to nine मूल अंक हो गया। अब इन सबको कैलकुलेशन करना है तो two plus seven plus six, zero की कोई वैल्यू नहीं है, प्लस टू प्लस फाइव, ये इनका भाग्य अंक होगा। दो और सात नौ, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह और पाँच बाईस। एक और बारी कैलकुलेशन कर लेते हैं। दो और सात छः, दो और सात नौ, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह और पाँच बाईस। Two plus two is equal to four.
तो फोर इनका भाग्य अंक हो गया। तो मैं बी को राउंड कर देता हूं। उसके बाद हम इनका कुआ नंबर निकालेंगे। कुआ नंबर में डेट ऑफ बर्थ को हम लोग छोड़ देते हैं, काटा मार देते हैं, और two plus five is equal to seven. अब अगर फीमेल है, ये फीमेल है, अगर फीमेल है तो सेवन प्लस फोर करेंगे is equal to eleven, eleven one plus one is equal to two, तो टू हो गया इनका कुआ नंबर। और अगर यही मेल है तो जैसे ये सेवन निकला तो इलेवन माइनस सेवन हो जाता है उनका फोर, उनका इलेवन माइनस सेवन कर दीजिए आप, उतना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो फीमेल के अंदर प्लस होता है फोर और मेल के अंदर वो होता है। अब मैं आपको इसके अंदर इनका ये जो है वो दिखा रहा हूं मैं। मूल अंक नौ, भाग्य अंक चार, कुआं नंबर इनका हो गया दो, क्योंकि two plus four seven, seven plus four eleven, eleven single digit पे लेकर के आना होता है। तो ये हम लोगों ने लोशु ग्रिड के अंदर फिट फिट करना है, देखने के लिए इनका कौन सा योग बनता है। अब जैसे मैं अगला चार्ट ले लेता हूँ यहाँ। अब उनका डेट ऑफ बर्थ था तीस सत्ताईस जो सा हो गया ना, सत्ताईस छः दो हज़ार पाँच। लेफ्ट से राइट जाना है, लेफ्ट से राइट जाना है, तो दो सात छः दो पाँच भरो इसके अंदर। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सत्ताईस छः दो हज़ार पाँच। तो यहाँ पे दो भरिए आप, और यहाँ पे छः भरिए, फिर यहाँ पे सात भरिए, फिर दो दोबारा भरना है यहाँ पे, फिर पाँच भरना है, ठीक है कि नहीं। अब इनका जो सा भाग्य अंक था वो था नौ, तो नौ को भी भर दीजिए। मूल अंक कौन सा था, सॉरी, अब इनका जो मूल अंक था वो नौ था, एक मिनट, अब जो मूल अंक था वो नौ था और जो भाग्य अंक था वो था चार और कुआं नंबर टू, तो चार कुआं नंबर टू, ठीक है कि नहीं।
कुआ नंबर को हम भर देते हैं। नौ की जगह नौ, चार की जगह चार और दो की जगह दो। तो ये दो तीन बारी आ गया। ये तीन बारी दो आ गया, दो बारी नौ आ गया और ये इनका बन गया एक राजयोग, जो कि राजयोग नंबर वन है, जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था। Four five six support system parents का, सबका, पेरेंट्स का हो गया, सबका सपोर्ट सिस्टम है। पाँच और छः नंबर जब आ गया तो स्टॉक मार्केट में भी ऊपर जाएगी, बिजनेस के अंदर बहुत कमाल करेगी, लैंड, प्रॉपर्टी, ठीक है कि नहीं। पर हिंड्रेंसेस हैं। ये जो टू नंबर है ना, तीन बारी आया है तो ये बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है, इमोशन होकर डिसीजंस लेगी, इंट्रोवर्ट हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आप देख रहे हो स्क्रीन पर दो ट्रिपल टू आ गया, फाइव आ गया, सिक्स आ गया, फोर आ गया। मिसिंग नंबर जो से है इनके, मिसिंग नंबर जो से है थ्री एट और वन, थ्री एट और वन मिसिंग नंबर है। अब मैं इनको रेड पे कर देता हूँ, three eight one number missing है इनके। तो ये जो सा होता है ना, ये जो लोशु का ग्रिड है, तो ये आप इसको एक दो तीन, एक दो तीन, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो आठ हो गए, आठ प्लेन्स हैं। तो इसके अंदर एक पार कर लिया है इन्होंने। और, और भी बहुत सारा कुछ है, जैसे टू सेवन सिक्स ये भी है, फोर नाइन टू ये भी है इनमें। तो four nine two, four nine two जो आप ऊपर देख रहे हो, और फोर फाइव सिक्स तो नंबर वन है ही है, और टू सेवन सिक्स, तो तीन इनके ऐसे एक दो और तीन, तीन लाइंस इनकी पूरी होती है, तीन प्लेन्स इनके पूरे होते हैं लोशु ग्रिड में। तो ये काफ़ी ज़्यादा हद तक सेक्रीफाई, ये बहुत ज़्यादा ग्रो करेंगी, बिजनेस करना चाहिए इनको। ये बीबीए की तैयारी कर रही हैं, बीबीए कर रही हैं, उसके बाद एमबीए करने का सोचा है, एमबीए करने के बाद बिजनेस करने का सोचा है। पेरेंट्स से बहुत तगड़ा सपोर्ट है, जो मैंने आपको बोला वही हो रहा है, समझ गए आप। तो ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ना, इसमें जो कुआँ नंबर था, भाग्य नंबर है वो नौ है, सॉरी मूल अंक नंबर नौ है, भाग्य नंबर चार है। इस तरीके से ये कैलकुलेशन है, कुआँ नंबर दो निकाला, मेल और फीमेल दोनों का अलग होता है। तो अब समझ लेते हैं इनकी नाड़ी वैदिक एस्ट्रोलॉजी क्या बोलती है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना। अब मैं आपको लैपटॉप पर के लेकर के चलता हूँ, वहाँ पर पे देखेंगे कि इनकी नाड़ी की कैलकुलेशंस क्या बोलते हैं, क्योंकि उसमें दिखाना बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आपको जानना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इनकी कुंडली में हम वैदिक से देख रहे हैं, Numerology से देख रहे हैं और नाड़ी की मैथमेटिकल कैलकुलेशन से देख रहे हैं, तो कौन सी कैलकुलेशन सबसे मायने है, क्योंकि ये सारी ब्रांचेज हैं। जो मदर ऑफ दिस एस्ट्रोलॉजी है वो वैदिक एस्ट्रोलॉजी, नाड़ी एस्ट्रोलॉजी को मानते हैं। उसके बाद ये एक ब्रांचेज हैं Numerology, जो आजकल बड़ी ट्रेंड में है कि मोबाइल नंबर ऐसा रख लो, नेम को चेंज कर दो, वो भी मैं अपने सारे अपने चैनल पे सारी चीज़ें एक एक करके बताने वाला हूँ। तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं कुछ नहीं बताऊंगा, मैं बताऊंगा तब, और इनके उपाय भी बताऊंगा। जिस जो जो मिसिंग नंबर है ना वो भी मैं उपाय बताऊंगा। जैसे इस बच्ची के मिसिंग नंबर थ्री एट और वन है, थ्री जुपिटर हो गया, आठ शनि हो गया और एक सूर्य हो गया। तो ये चीज़ें मिसिंग है इनके, तो वही मैं आप लोगों को समझाता हूँ। तो चलिए लैपटॉप पे चलते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को एंड में समझाऊंगा ये वीडियो के एंड में कि इसके क्या उपाय है, हमें क्या करना है। हाँ, तो ये उस बच्ची की डेट ऑफ बर्थ है और ये हम लोग उसका चार्ट दिखा रहे हैं। आप देख सकते हो करियर के अंदर छः आठ बारह बहुत ज़्यादा है और दस ग्यारह दस ग्यारह है, गेन्स हैं। अभी उनकी जुपिटर और राहु की चल रही है। देखिए जुपिटर कितना ज़्यादा दस ग्यारह बता रहा है, उसमें छः बारह भी है, पाँच छः आठ बारह भी है। मैंने हमेशा बोला है पाँच आठ बारह, छः आठ बारह, पाँच बारह, ये बहुत सारी हिंड्रेंसेस पैदा करते हैं और ये बहुत इमोशनल भी है, प्रैक्टिकल तो है ही है पर इमोशनल भी बहुत है। अगर आप इसका ध्यान से देखिए, मंगल और राहु एक साथ इकट्ठे बैठा हुआ है, जो कि दर्शाता है कि ये एग्रेशन में आ जाती है। कोई भी डिसीजन है ना सेंटिमेंटल होकर के लेती है, जैसे Numerology में आपने देखा। परंतु उसके अंदर ये जो छः आठ बारह दिख रहा है ना आपको, ये इसकी हेल्थ को दर्शाता है। हेल्थ के अंदर बहुत सारी दिक्कत आती है इसको, जो कि हम लोगों ने ठीक करी है। स्किन डिजीज आ रही थी, जो कि बहुत ज़्यादा ख़राब बात है। उसके बाद हेल्थ की दिक्कत नहीं दिखती है Numerology के अंदर। मेंटल स्ट्रेस, ओवर थिंकिंग और डिप्रेशन ये भी आता है। और इनके जो चांसेस है ना, हिंड्रेंसेस बहुत आती है। कोई भी काम अगर ये करने जाती है तो हिंड्रेंस बहुत ज़्यादा आती है। तो ये नाड़ी की जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, जैसे आप देख रहे हो सैटर्न, मरकरी और वीनस, ये बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन है। पर उसकी जो डिग्रीज है ना, सैटर्न की डिग्रीज बहुत कम है। सैटर्न, मरकरी, वीनस सब चार चार डिग्री के ही हैं। तो ये चीज़ आपको नहीं पता चलेगी। अब जैसे आपने Numerology के अंदर देखा, इनका भाग्य अंक बहुत अच्छा है, एक राजयोग लेके पैदा हुई हैं, वो यहाँ पे भी दर्शा रहा है। सैटर्न, मरकरी, वीनस एक ऐसा तगड़ा राजयोग होता है, चौथे घर में, प्रॉपर्टी के घर में है, सुख शांति का घर है, और भी बहुत सारी चीज़ें। चंद्रमा इनका बहुत स्ट्रांग है, इलेवेंथ हाउस में है, उस, उसकी डिग्री भी सोलह है और सोलह डिग्री का चंद्रमा है, परंतु अभी इसका जुपिटर चल रहा है, जुपिटर के बाद इसका सैटर्न आएगा, वो भी बहुत स्ट्रांग है, इलेवन नंबर तीनों लाइंस में है, बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स है। तो ये कुंडली अच्छी है, राजयोग यहाँ पे भी आ रहा है, पर इसमें और ज़्यादा क्लियर नज़र आता है, बहुत ज़्यादा क्लियर नज़र आता है। तो सारी चीज़ों से हम देख करके ही किसी का भविष्य तय करते हैं। अगर आप मेरे को अपॉइंटमेंट बुक करते हो तो आपके पैसों को जस्टिस देते हैं हम लोग। ये नहीं कि भी आपने ऐसे किसी को दे दिया जो वो देख भी नहीं पा रहा है और बता भी नहीं पा रहा है। आपने केवल date of birth, time, place मेरे को देना है, उसके बाद मैं अपने आप ही सारी चीज़ें आपको बताना शुरू कर जाऊंगा, आपने चुप रहना है, ठीक है कि नहीं। तो यही चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता था कि नाड़ी की मैथमेटिकल नाड़ी की mathematical calculation is very very strong. ऊपर जो आप देख रहे हो चार्ट्स है वो वैदिक है और नीचे जो सा है नाड़ी की मैथमेटिकल कैलकुलेशन है।